Ukraine से चल रहे युद्ध के बीच रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin और उनका परिवार लगातार कयासों और सुर्खियों में हैं। इसी बीच दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने अपने परिवार को एक ऐसी अंडरग्राउंड सिटी में भेज दिया जहां परमाणु हथियार भी उनका कुछ नहीं कर पाएंगे। रूस के एक प्रोफेसर ने यह दावा करते हुए Vladimir Putin के बारे में और भी कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। प्रोफेसर का दावा है कि पुतिन ने अपने परिवार को साइबेरिया की एक सीक्रेट जगह पर भेज दिया है। Bigg Boss 14 की विनर Rubeena Dilaik फिल्मों में कदम रखने के लिए तैयार हैं। उनकी फिल्म का नाम Ardh है, जिसमें हितेन तेजवानी, राजपाल यादव और कुलभूषण खरबंदा भी अहम भूमिका में है। शिवरात्रि के मौके पर फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया गया है और Rubeena Dilaik का फर्स्ट लुक सामने आया है। रुबीना एक ग्रामीण महिला की वेशभूषा में हैं। उन्होंने मरून कलर की साड़ी पहनी हुई है। गले में मंगलसूत्र और मांग में सिंदूर है। वह कैमरे की ओर देख रही हैं। पोस्टर के साथ यह बताया गया है फिल्म इसी साल OTT platform पर रिलीज होगी। दक्षिण अफ्रीका के Pritoriya शहर की भारतीय मूल की दो युवा महिलाओं ने इस सप्ताह अपने अनुकरणीय नेतृत्वकारी कार्यों के लिए अंतर्राष्ट्रीय सम्मान हासिल किया है। इनमें एक 21 वर्षीय सौंदर्य उत्पाद उद्यमी और दूसरी 30 वर्षीय वास्तुकार हैं। सौंदर्य उत्पाद उद्यमी राबिया घूर को 2021 के लिए Forbes Women Africa Young Achievers पुरस्कार मिला, जबकि वास्तुकार सुमैया वैली को 2021 की Times 100 की सूची में शामिल किया गया। यह सम्मान उन लोगों को दिया जाता है जो अपनी नेतृत्वकारी क्षमता से भविष्य को नया आकार देते हैं। Kapil Sharma show में इस वीकेंड भोजपुरी सुपरस्टार एंटरटेनमेंट का तड़का लगाते नजर आएंगे। भोजपुरी के चार बड़े एक्टर रवि किशन, दिनेश लाल यादव, आम्रपाली दुबे और रानी चटर्जी के साथ कपिल की मस्ती देखने को मिलेगी। शो का प्रोमो रिलीज कर दिया गया है, जिसमें एपिसोड की झलक दिखाई गई है। भोजपुरी गाने पर सभी एक्टर्स डांस करते नजर आते हैं। वीडियो की शुरुआत में कृष्णा अभिषेक के साथ रवि किशन डांस करते हैं। आगे उनके साथ दूसरे भी झूमने लगते हैं। इसी बीच रानी के साथ से उनका ब्रेसलेट गिर जाता है तो कपिल उन्हें वह पहनाने के लिए आगे बढ़ते हैं। रूस और Ukraine के बीच दूसरे दौर की बातचीत 2 March को हो सकती है। इससे पहले सोमवार को बेलारूस में दोनों देशों के बीच पहले राउंड की बैठक हुई थी। हालांकि बैठक में कोई समाधान नहीं निकला था। करीब साढ़े तीन घंटे की बातचीत के बाद दोनों देशों के प्रतिनिधि अपने अपने देश लौट गए थे। Chef Vikas Khanna की बहन Radha Khanna सोमवार को इस दुनिया में नहीं रहीं। विकास ने उनकी तस्वीरें शेयर करके उन्हें अपना सोलमेट बताया है। विकास ने उनका वीडियो भी शेयर किया है। राधा के निधन पर शबाना आजमी, नीना गुप्ता, Kapil Sharma सहित कई लोगों ने दुख जताया है। विकास ने यह भी बताया कि वह उनके साथ जल्द वाराणसी जाने वाले थे और उनको किडनी डोनेट करने की तैयारी भी थी। हालांकि ईश्वर को कुछ और ही मंजूर था।
Bombay high court ने फिल्ममेकर महेश मांजरेकर को बड़ी राहत दी है। मंगलवार को हुई सुनवाई में कोर्ट ने महेश मांजरेकर और दो निर्माताओं के खिलाफ गिरफ्तारी जैसे किसी कठोर कदम पर रोक लगा दी है। उनके खिलाफ मराठी फ़िल्म नए वार्नभात लोंचा कोन नाय कोंचा में नाबालिग बच्चों पर अश्लील दृश्य फिल्माने का आरोप है। महेश मांजरेकर के खिलाफ माहिम पुलिस ने फरवरी में एक विशेष अदालत के आदेश के बाद एफआईआर दर्ज की थी। विधानसभा चुनाव में वैसे तो यूक्रेन रूस की एंट्री पहले ही हो चुकी है। भाजपा की तरफ़ से यूक्रेन का मामला लाने के बाद अखिलेश यादव ने भी मंगलवार को इसी मामले पर केंद्र सरकार पर बड़ा हमला बोला। अखिलेश ने वहाँ फंसे बच्चों और हमले में मारे गए छात्र को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा।